भाइयों थंबनेल को देख करके आपने इस वीडियो को क्लिक किया है तो बिल्कुल सही वीडियो पर आज आपने क्लिक कर दिया है। देखो मैं आज आपको बताऊंगा कि जैसे कि आपके पास इस तरह की घड़ी तो होती है, वॉच होती है, या सीधा समझे अगर आपके पास स्मार्ट टीवी है या कोई भी टीवी है तो उसका सेट टॉप बॉक्स होगा, सेट टॉप बॉक्स का रिमोट होगा और उस रिमोट पर भी सेम battery लगी हुई होती है जो कि 1.5 वोल्ट की होती है, 1.5 वोल्ट वाली battery होती है। और हमेशा हम इसे चेंज करते ही रहते हैं। अगर मैं यहाँ पर अभी आपको दिखाऊँ तो सबसे पहले मैं आपको दिखा भी देता हूँ। ये देखो मेरे पास ना जाने कितने सारी बैटरियाँ हैं जो कि मैंने इसे चेंज करके हटाया है और आज भी ये battery फिर से डाउन हो चुका है। तो क्या हम इसे चार्ज कर सकते हैं और चार्ज अगर होगा भी तो कितना बैकअप देगा या कितने दिन तक ये चल पाएगा। तो इसके लिए वीडियो को लास्ट तक देखना, साथ ही चैनल में चैनल को सब्सक्राइब कर देना, टेलीग्राम को जल्दी से ज्वाइन कर लो सारे सर्किट डायग्राम्स के लिए। चलो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो भाई अगर आप मार्केट पर भी चले जाओगे तो मार्केट पर भी आपको इसका चार्जर बिल्कुल भी नहीं मिलने वाला है, क्योंकि ये चार्ज होता ही नहीं है, ऐसा कंपनी क्लेम करती है। लेकिन ठीक आज से मैंने 2 से 3 साल पहले मैंने आपको एक वीडियो बना करके दिखाया था जिस पर आपने काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स दिखाया। मैंने सोचा क्यों ना आज फिर से वो वीडियो बना करके दिखाया, क्योंकि उस पर क्वालिटी थोड़ा कम था। हाँ, उसके मेथड से हिसाब से ये थोड़ा अलग टाइप से ये बनने वाला है। तो वीडियो को लास्ट तक आप लोग देखना। सबसे पहले देखो ये घड़ी की कंडीशन देखे तो ये भी बंद है और इसे अभी मैं जो इसका battery है उसे भी निकाल ले रहा हूँ, क्योंकि इसे भी हम चार्ज करेंगे। और देख सकते हो इसका जो कंडीशन है वो कुछ ऐसा हो चुका है, यानी पूरी तरह से ये ख़राब है। तो ये तो हमारे चलने वाला है नहीं, चलो इसे तो यही करना है, फेंक देते हैं। लेकिन हाँ, मेरे पास काफ़ी सारे बैटरीज है, इन सभी को पहले इस पर एक एक करके लगाएंगे भी और देखेंगे कि ये ऑपरेट होता है या नहीं होता। नहीं होगा तो इसे फिर चार्ज लगाने का मेथड बताएंगे। सबसे पहले चलो इसे यहाँ पर लगा करके देख लेते हैं ये काम करता भी है या नहीं। ये मैंने लगा तो दिया है, अगर आप यहाँ पर थोड़ा ध्यान से देखो तो इस जगह पर जो सुई है वो हल्का टर्न कर रहा है, यानी हल्का हल्का ये चल रहा है, यानी कि इससे हमें पता तो चलता है कि battery थोड़ी तो लो है, लेकिन हमें ऐसे पता नहीं चलेगा। तो मैं क्या करूँगा, आपको मल्टीमीटर के थ्रू वोल्टेज दिखाऊंगा और फिर इसे चार्ज करने का मेथड बताऊंगा। तो यहाँ से इस वाली battery को हटा देते हैं और कैमरे को पीछे से रिकॉर्डिंग करते हैं। देखो यहाँ पर कुछ इतने सारे battery है, 2, 2 4, 2 6, 2 8, यानी मैंने 8 बार battery को निकाला है। और सबसे पहले अब हम इसका जो वोल्टेज है उससे हम चेक करने वाले हैं। तो वोल्टेज को मैंने 20 पर सेट कर दिया है, पीछे कुछ रख देते हैं जिससे आपको वोल्टेज शो होता रहेगा। अब इसके जो पॉजिटिव और नेगेटिव टर्मिनल के प्रोब है, इन्हें हमें battery के साथ कनेक्ट करना पड़ेगा। ये साइड पॉजिटिव है और नीचे के साइड नेगेटिव है। तो मैं यहाँ पर एक एक करके टच करता हूँ और आपको वोल्टेज दिखाता हूँ। देखो इसका जो वोल्टेज है वो 1.3 वोल्टेज है। देखो मैं अलग-अलग के हिसाब से भी रखूंगा जिससे हमें बाद में पता भी चल सके कि आखिर हमारा कौन सा battery कितने टाइम तक ये चल पाएगा। देखो ये है 1.5, यानी कि ये battery फुल चार्ज है, इसे हम साइड रखते हैं, इसे चेक कर लेते हैं स्पीड में। यह है 1.4, लगभग ये भी चार्ज है। देखो मैं सभी के लिए अलग-अलग सेक्शन बना दे रहा हूँ।
1.3, इसे इसके साथ रखते हैं। ये दो बैटरियां हैं जो कि 1.3 के आसपास है, इसे चेक करते हैं। ये भी 1.3 है, इसे भी यहाँ पर रखते हैं, इसे चेक कर लेते हैं। ये भी वही है 1.3। अब इसे चेक कर लेते हैं स्पीड में। ये है 1.04, यानी कि ये भी डेड कंडीशन पर है, इसे साइड रखते हैं। लास्ट ये वाली battery है जो मैंने इसे निकाला था माउस से, जो वायरलेस माउस होता है उसका ये है। देखो ये है 1.5, यानी कि ये भी हमारा फुल चार्ज है। लगभग है तो ये हमारा दो battery जो है वो फुल चार्ज के कंडीशन पर है, तो इसे हम रखते हैं साइड पर। ये वाली जो दो battery है ये इस पर क्या हुआ है मुझे याद तो नहीं है, मैं फिर से चेक कर लेता हूँ एक बार। ये है 1 वोल्ट और इससे ये है 1.4 वोल्ट, यानी कि इसमें से ये वाली battery को भी हम हटा देते हैं क्योंकि ये भी 1.4 वोल्ट है। और बाकी जो ये सारी बैटरियां हैं ना, इनमें से आपको वोल्टेज को बढ़ाना होगा तब ये काम करने वाला है। अब इसे चार्ज करने का अलग से जो मेथड है वो मैं बताता हूँ, क्योंकि मैं तभी से आपको सिर्फ मेथड मेथड बता रहा हूँ, आपको मैं प्रोसेस तो बता ही नहीं रहा हूँ। देखो पहले कंपनी यहाँ पर क्या बताया जाता है इसके थ्रू वो मैं आपको बताता हूँ। यार यही कहीं पे तो लिखा ही हुआ नहीं है। ये देखो एक तो हमें पता चला कि एक डुप्लीकेट battery भी होता है, एक रियल battery भी होता है, इससे तो हमें पता चल गया। देखो इस पर देखो इतने सारे जो इसके स्पेसिफिक है, यानी कि इसके जो डिटेल्स है वो यहाँ पर लिखे हुए हैं, लेकिन इस वाले battery पर कुछ भी लिखा हुआ नहीं है। ये डुप्लीकेट battery है, इसे हम रखते हैं साइड पर। देखो यहाँ पर आपको साफ साफ देखने को मिल जाएगा कि ये है हमारा 1.5 वोल्टेज का, जो कि 1 यूनिट का है, और एक बार चार्ज करने के बाद ये दूसरी बार ये चार्ज नहीं होता है और लीक प्रूफ होता है। आप इसे चार्ज भी करने की कोशिश मत करना, लेकिन हम जुगाड़ू इंसान हैं तो हम इसे चार्ज भी करेंगे। और चार्ज करने के लिए यहाँ पर मैं यूज करने वाला हूँ सबसे पहले ये एक बूस्ट कन्वर्टर, बूस्ट कन्वर्टर नहीं है, स्टेप डाउन मॉड्यूल ही एक तरह से है, और ये खासकर पावर बैंक पर यूज किया जाता है। तो यहाँ पर क्या करेंगे, इससे हमें वोल्टेज को डिक्रीज करना पड़ेगा, एम्पियर को भी डिक्रीज करना पड़ेगा, यानी कि माइनस घटाना पड़ेगा वोल्टेज को भी और एम्पियर को भी, तब हमारा ये battery चार्ज हो पाएगा। अब आप बोलोगे भाई ये तो हमारे पास सर्किट है नहीं, तो रुको आप लोग लास्ट तक मैं आपको भी एक मेथड बता दूंगा जिससे आप आसानी से भी कर पाओगे। साथ ही हमें चाहिए एक 12 वोल्ट की battery. मेरा तो 12 वोल्ट का नहीं है, तो ये मैं 10 वोल्ट का battery यूज कर रहा हूँ, जो कि मैंने खुद ही बनाया है। इसको बनाना है तो आई बटन पर क्लिक करो, आपको ये वीडियो शो हो जाएगा। अब क्या करते हैं, इसके साथ जो battery का जो कनेक्टर है उसे कनेक्ट करना पड़ेगा, यानी कि इसका वायर, ये देखो यह है इसका पॉजिटिव और नेगेटिव, तो इसे डायरेक्ट यहाँ पर लगाएंगे इसके साथ। ये देखो यहाँ पर वैल्यू शो हो रहा है, इसे डायरेक्ट कंटिन्यू मतलब क्या बोलते हैं लगा करके छोड़ देते हैं थोड़ी देर के लिए। देखो यहाँ पर मैंने लगाया, battery को मैं थोड़ा दूर कर दे रहा हूँ और एम्पियर वाले को मैं सामने कर दे रहा हूँ। अब यहाँ पर देखो दो आउटपुट मिल जाते हैं वायर, एक है नेगेटिव और दूसरा है पॉजिटिव। अब हमें यहाँ पर सबसे पहले वोल्टेज जो इसका है उसे हमें डिक्रीज करना पड़ेगा। डिक्रीज करने के लिए यहाँ पर इस जगह पर पहले से ये ऑप्शन दिया गया है, तो यहाँ से वोल्टेज को और एम्पियर को भी कम कर सकते हैं। तो यहाँ पर कितना रखना है वो आपको साथ में दिखेगा और इसे मैं धीरे-धीरे देखता हूँ कितना ये वोल्टेज जा सकता है। चलो ये देखो वोल्टेज जो है वो यहाँ पर 1.3 चल गया है। तो ये 1.5 वोल्ट का battery है, तो मैक्सिमम यहाँ पर हम 2 वोल्ट का यूज कर सकते हैं। यहाँ पर 2 वोल्ट पर ले जाते हैं। यहाँ पर ये धीरे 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 बढ़ा रहा हूँ मैं। चलो ये मैंने 2 वोल्ट पर अब सेट कर दिया है। आप इसे battery के साथ कनेक्ट कर सकते हैं। अभी आप लोग यहाँ पर देख सकते हो कि वोल्टेज हमारा 2 वोल्ट पर सेट हो चुका है और इसका एम्पियर सबसे पहले हमें चेक करना पड़ेगा। तो एम्पियर के लिए देखो डायरेक्ट इसे शॉर्ट करेंगे एक साथ। शॉर्ट करने के बाद हमें यहाँ पर देखो एम्पियर जो है वो 1.2 के आसपास मिल रहा है, यानी battery को चार्ज करने के लिए काफ़ी अच्छा है। तो अब क्या करते हैं, थोड़ा सा मैं बैकग्राउंड पर इसे रख देता हूँ क्योंकि battery को हमें चार्ज करना होगा साथ में। तो ये वाला battery को मैं पहले चार्ज कर रहा हूँ, फिर से मल्टीमीटर को भी सामने ले आते हैं जिससे मैं आपको वोल्टेज को भी पहले दिखा दूँ। यहाँ पर देखो वोल्टेज जो है वो 1.3 है। और मैं इसे थोड़ी देर के लिए लगा रहा हूँ चार्ज में। चार्ज लगाने का सिंपल सा तरीका है, आपको इसे टच करना होगा माइनस को माइनस के साथ और प्लस को प्लस के साथ। यहाँ पर देखो मैं यहाँ पर टच कर रहा हूँ, ये मैंने लगा दिया, रुको वायर को पीछे कर लेते हैं थोड़ा। ये देखो अब जैसे यहाँ पर प्लस को टच करेंगे तो यहाँ पर वोल्टेज जो होगा वो धीरे धीरे आपको घटता भी दिखेगा और बढ़ता हुआ भी दिखेगा। ये देखो ये मैंने लगाया है और देखो यहाँ पर जो एम्पियर है वो धीरे धीरे बढ़ रहा है, यानी जब तक ये 2 एम्पियर के करीब में नहीं जाएगा battery तब तक ये फुल चार्ज नहीं होने वाला है। अब कितना टाइम लगेगा क्योंकि हमने यहाँ पर battery को लगाया है, तो चलो थोड़े वीडियो को फास्ट करके देख लेते हैं।
It's not a game. It's a rage thing.
तो भाइयों मैं थोड़ा बाहर चला गया था तो मैं तुरंत अभी फिर से आ गया हूँ। अब इसे फिर से चार्ज लगाते हैं। मैंने लगभग 40 के करीब मैंने इसे लगाया था और battery जो है वो धीरे धीरे गर्म हो रहा है, क्योंकि देखो battery टू वोल्ट दो वोल्ट पर मैंने सेट कर दिया है 2 वोल्ट पर, तो ये battery थोड़ा गर्म होता है, तो आपको वो भी देखना होगा साथ में। अभी देखो इसे मैंने फिर से चार्ज पर लगा दिया है। अभी यहाँ पर 0.41 एम्पियर इसके पास आ चुका है। अभी इसे थोड़ी देर और छोड़ते हैं। तो भाई वो लगभग यहाँ पर 3 मिनट से ज़्यादा मैंने रख दिया है। 3 मिनट के अंदर में ये 0.56 एम्पियर के करीब ये गया है। अब क्या करते हैं, इसका जो वोल्टेज है अब उसे फिर से हम चेक करके देख लेते हैं कि अब ये चार्ज हुआ है या नहीं हुआ है, क्योंकि अगर वीडियो को लॉन्ग ज़्यादा करेंगे तो आप ही को ज़्यादा प्रॉब्लम होगा। तो मैं यहाँ पर अब इसका जो वोल्टेज है वो भी चेक करता हूँ। इसका वोल्टेज पहले कितना था, 1.4 के करीब में था। अगर ये थोड़ा सा भी बड़ा होगा यानी 1.5 के करीब में, तो ये काम करता है 100%। देखते हैं टच करके, नहीं देखो यहाँ पर 1.4 के करीब में ये चल रहा है, यानी कि ये बैटरी चार्ज नहीं हुआ है। लेकिन अभी आप बोलोगे भाई ये तो आप अभी बता रहे थे कि ये काम करता भी है और नहीं भी करता है। तो देखो सीधा कहने का मतलब है कि ये बैटरी चार्ज नहीं हो सकता है। लेकिन एक ट्रिक मैं अभी भी आपके लिए रखा हूँ जो मुझे आपको बताना था, मैंने आपको बताया था कि एक मेथड है जिससे आप बैटरी को डायरेक्ट चार्ज कर पाओगे। तो इसे फिलहाल रखते हैं साइड पर और यहाँ पर हम लाते हैं बैटरी को। अभी देखो, अभी यहाँ पर सबसे पहले हम निकालेंगे जो कि सबसे कम वोल्टेज के करीब में जो होगा उस वाले बैटरी को यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे। सबसे पहले मैं मल्टीमीटर से मैं वोल्टेज को चेक करके जो सबसे कम वोल्टेज का होगा उसे हम यहाँ पर निकालेंगे चार्ज करने के लिए। यहाँ पर है 1.3, इसे रखते हैं यहाँ पर, इसका चेक कर लेते हैं वोल्टेज 1.3, इसे देखते हैं 1.3। लगभग देखो अब मैं एग्जांपल के तौर पे आपको यही बता सकता हूँ कि ये वाले बैटरी जो है ये 1.3 वोल्टेज की है। अब इसे चार्ज करना है तो एक सबसे आसान तरीका यही है कि आप यहाँ पर एक 12 वोल्ट की बैटरी ले लो या आप 5 वोल्ट का बैटरी ले लो, ठीक है। अब उससे क्या करना है, इसे दो, दो या 5 सेकंड के लिए आपको थोड़ा थोड़ा टच करना है। इससे क्या होगा, बैटरी 12 वोल्ट से डायरेक्ट 1.5 वोल्ट में आएगा, ज़्यादा देर नहीं रखना वरना ये ब्लास्ट करेगा। तो मैं इसे यहाँ पर टच कर रहा हूँ, देखो आप लोग कैसे मैं कर रहा हूँ। और आपको बैटरी को टच भी करते रहना है कि ये गर्म तो नहीं हो रहा है। अगर ज़्यादा गर्म होगा आपको हटा देना है तुरंत। 1 2 3 4 5, ये देखो मैंने यहाँ पर 5 तक काउंट किया है। और अब मैं आपको इसका वोल्टेज जो है वो मैं दिखाता हूँ। अभी मैंने आपको दिखाया था वोल्टेज जो था वो 1.3 था। अब इसका वोल्टेज देखते हैं कितना होगा। अगर वोल्टेज फिर भी नहीं बढ़ेगा तो समझ लेना 100% ये बैटरी ख़राब हो गया, अब ये काम नहीं आएगा। लेकिन अगर वोल्टेज थोड़ा सा भी बढ़ता है तो समझ जाओ कि ये बैटरी चार्ज होगा और आगे भी आप यूज कर पाओगे। ये देखो 1.5 चला गया है। और मैं देखो इसी पर सिर्फ नहीं, आपको मैं दूसरे बैटरी देखो इस वाले बैटरी को भी इसी के पास में रख रहा हूँ, इस वाले बैटरी को मैं आपको दिखा देता हूँ, वरना आप लोग बोलोगे भाई वीडियो फेक तो नहीं है। देखो मैं इसका वोल्टेज दिखाता हूँ, इसका वोल्टेज है 1.3, जैसा कि देख पा रहे हो 1.3 है। अभी आपके सामने मैं इसे इसके साथ कनेक्ट कर रहा हूँ और 5 तक काउंट करेंगे। ये कनेक्ट किया मैंने, आप 5 तक काउंट करते हैं, 1 2 3 4 5। ये देखो आपके साथ लाइव प्रूफ के साथ मैं आपको दिखा रहा हूँ। ये देखो आप इसका जो वोल्टेज है उसे हम चेक करते हैं।
ये देखो 1.7, मतलब एक तरीका ये तो है कि आप इस तरीके से battery को चार्ज कर सकते हो, लेकिन इससे ज़्यादा देर आप नहीं चला पाओगे, क्योंकि ये जितनी जल्दी ये चार्ज कर रहा है तो उतनी एम्पियर आपको इस पर नहीं मिलेगा, क्योंकि थोड़ी देर यूज करोगे ये खत्म हो जाएगा। लेकिन आप चलो मैं आपको साथ में घड़ी पर ही चेक करके दिखाता हूँ कि आप सिर्फ चार्ज कर रहे हो तो आप इसे यूज भी तो करोगे। ये दोनों battery को मैंने अभी चार्ज किया, तो इन दोनों battery को मैं आपको चेक करके दिखाऊंगा। यहाँ पर मैं घड़ी को ले आया हूँ, थोड़ा सा स्पेस को कर देते हैं जिससे मैं आपको दिखा पाऊँ। अब इस पर लगाते हैं battery, इस वाले battery को सबसे पहले लगाते हैं यहाँ पर। ये मैंने लगाया है, अब आपके सामने मैं इसे पीछे कर रहा हूँ। ये देखो घड़ी नहीं चल रहा है। दूसरे वाले को चेक करते हैं, नहीं चल रहा है। <sighs> वोल्टेज को चेक कर लेते हैं, देखो हुआ ना डिक्रीज। मैंने आपको यही बोला था ना कि इस तरीके से चार्ज तो कर सकते हो लेकिन आप इसे यूज नहीं कर सकते हो। लेकिन देखो यहाँ पर कितना है, 1.4 वोल्ट पर चल गया है, तो क्या चलेगा इससे, कुछ नहीं चलेगा इतनी देर में। यानी कि एक प्रूफ तो मिल गया है कि battery चार्ज होता है, इसका मैंने आपको गारंटी दे दिया है। अब देखो थोड़ा देर अगर हो गया है, ज़्यादा देर हो तो मैं क्या करता हूँ, एक बार इसे थोड़ी देर के लिए मैं छोड़ ही देता हूँ इस पर, लगभग ज़्यादा देर नहीं रखेंगे, एक मिनट मान लेते हैं, एक मिनट के हिसाब से मैं रखता हूँ, battery को टच भी करता हूँ, गर्म होगा तो आपके सामने होगा, कुछ भी होगा तो हो जाएगा यहाँ पर। और मैं अभी इसे डायरेक्ट फिर लगाऊंगा, अभी देखेंगे battery से ये चलता भी है या नहीं चलता है। चलो अब ये battery हद से ज़्यादा गर्म हो चुका है। आवर मैं वोल्टेज को चेक नहीं करने वाला हूँ, डायरेक्ट इसे लगाने वाले हैं। ख़राब होगा क्या होगा आपके सामने होगा, ठीक है। मैं इसे यहाँ पर लगा दे रहा हूँ और ये मैंने कनेक्ट किया, पीछे की तरफ पलटते हैं, नहीं चल रहा है। तो यानी कि आप इस तरीके से नहीं चला सकते हो। लेकिन हाँ, अगर मैं आपको प्रूफ अगर दिलाना चाहता हूँ कि तो आप क्या कर सकते हो, मेरे अभी नेक्स्ट वीडियो पर दिखेगा लेफ्ट साइड पर, आप उस वाले वीडियो को देख सकते हो, क्योंकि उस वाले वीडियो के थ्रू मैंने आपको इसे चार्ज करने का एक और मेथड बताया है। अगर इससे आपको काम ना बने तो एक बार आप उसे चेकआउट कर लेना। इसे भी लगा करके देखते हैं, वैसे तो ये चार्ज था, अगर ये चल रहा है इससे यानी ठीक है, नहीं चला तो मतलब घड़ी ही हमारा ख़राब हो गया होगा।
ये देखो हमारा जो घड़ी है वही ख़राब हो गया है। ओ <laughs> नहीं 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 ख़राब नहीं है। ये देखो चल रहा अच्छा खासा, battery पर चार्ज नहीं है। तो आप battery को इस तरीके से एक तरह से देखा चार्ज कर सकते हो। बस स्टेप जो मैंने आपको बताया वो सभी को फॉलो करो, क्योंकि मैं कभी भी fake video नहीं बता बनाता हूँ। मैंने आपको वोल्टेज को बढ़ा करके दिखा दिया है और battery किस तरीके से चार्ज करते हैं वो भी मैंने आपको मेथड बताया है। आप पहले खुद ही ट्राई कर लेना, अगर ये काम कर जाएगा तो ठीक है, नहीं काम करता है तो पहले मुझे नीचे कॉमेंट पर बताना, उसके बाद आप लोग जो आपकी मर्जी है वो बोल सकते हो। तो चलो मिलते हैं जल्दी नए वीडियो के साथ नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।